बाबा वैद्यनाथ के रूप में ब्राजमान हुए और बाबा वैद्यनाथ का दरशन करने से जीवात्मा को रावड के जैसी भक्ती भागवान शदासिव की प्राप्त होती है तो तुल्सी और रुद्राक्ष की महिमा कावडन निकिया भागवान शंकर की पूजा में भश्म रुद्राक्ष को अर्पित किया जाता है महिश और बड़े जल्दी प्रशन होते हमारे जीवन में माला आसन और पंच पात्त यह चीज शाधक की लिए होना चाहिए जब शाधना करने बैठे उस समय आप आसन अपना होवे माला इबंपंच पात्त को रख करके ही भागवान के नापका जब शाधना करवे और गुरु मंत्र के साथ पंचाक्षरी मंत्र को जरूर समलित करवे मीर का अाभ बंद्वार्य वावान करवे तेष ते समय अंभे पख